कि रुक जाओ क्या ना में तरह आयूब गाल किसके लिए काम करता है नहीं बोल नीन जिस काम के लिए तुम सब यहां आये हो वो काम अभी तक पूरा नहीं हुआ है फिर भी आप अरॉम के नीन सो रहे हो वो भी इस शेटान के राज में शेटान? किदर है वो शेटान? जिस जगह पे हमारा हुकूमत नहीं होगा वो जगह हमारे लिए शेटान का राज होगा क्यों? भूल गया क्या तरह फर्ज? भूल गया क्या जिहाद? जिहाद? जिहाद की याद मत दिलाओ जो हिंदुस्तान ने पाकिस्तान से बंग्लादेश को अलग किया उस हिंदुस्तान को कश्मीर की ओर से जवाब देंगे ए युसुफ याद रख आजाद कश्मीर का सपना साकार करने के लिए यहाँ के सब भिंदों को खतम करना चाहिए तो मेरे हाथ क्यों बाद रखा है? मुझे और और ज्यादा हत्यार चाहिए को काम इतना आसान नहीं है हिंदुस्तानी फोज को इस जगह पे शक हुआ है अमानुला खान हमने इस करको चारो तरफ से गेर लिया है मैंने चाहता कि अब और कोई खून खराबा हो इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम जल्द से जल्द अपने घर से अपने हाथ उपर करके बाहर आजाओ मैं पॉंच तक जिंती करूगा आमानुला खान एक जो त्रीन चौर पॉंच त्रीन य मिद्ध आप य हूँ य हूँ यह यह तुम पॉर कि अ करका दो कि अ कर दो झाम, हो कि अ गया खितने, खुझ कर दो दो! कर दो करदो है by आठ हाँ मुझे माफ कर दो मैं सacho जिस देश का नमकाता है हो उस्तीदेश के साथ गद्दारी करता है उस दिन क्या dying मंदीर क्या मस्ेट क्या पेड किया हवा क्या वगवान उसका रूप क्या अब देख देख खुदा काई इंसाफ तेरे सामने मौत बन करकर आए नहीं तू क्यों? क्योंकि हम दोनों एक ही मजब के है अमानुल्ला खान हम दोनों सबसे पहले हिंदुस्तानी है अच्छा तो फिर कौन सा दिश्का हो? हम अपने पहचान देश से नहीं धर्म से करते हैं लेकिन हम अपने पहचान अपने करम से करते हैं तेरा हाद फासी का पन्दा है ना? देख खुल गया पन्दा अब तू क्या करेगा? मार मार मैं मौत से नहीं डरता अगर जिहाद के लिए शही दुआ तो जिन्नत नसीब होगी बेवकुफ जिहाद के नाम पे बेगुना लोगों को कतल कर रहे हो तुम जैसे लोगों को मिलेगा स्वर्ग नहीं नरक नरक नहीं आजाद कश्मीर आजाद कश्मीर एक यूसुफ को मारने से ये जिहाद खत्म नहीं होगा हजारों लाखों यूसुफ पैदा होंगे और ये जिहाद जारी रहेगा तब हिंदुस्तानी फाज और उसकी हिम्मत को हमसे लड़ने की ताकत नहीं रहेगी ताकत नहीं रहेगी तेरे जैसे कीडे को मारने के लिए हत्या की जरूरत नहीं हिंदुस्तानी सिपाई का हाथी काफी है ये पांच उंगलिया अलग अलग धर्म है यहां का परंपरा इन सब धर्मों को हमेशा हमेशा के लिए जोड रखा है इसमें 120 करोड हिंदुस्तानियों का थाकत और आशिर्वाद है इस थाकत का तू कभी अंदाजा नहीं लगा सकता जैहिंद